इस वाले question को देखिएगा, question आप से क्या कर रहा है, आप से कर रहा है, for an alternating source, एक alternating source है, जिसमें 220 voltage mains पर आ रही है, तो हम से कर रहा है, maximum voltage बता दो, तो यह आपको कहां मिल रही है, यह mains पर मिल रही है, तो आपको पता है, mains पर जो मिलती है, वो VRMS value मिलती है, यह कितना है, 220 volt, औ V naught upon root 2, peak voltage का भी root 2 times, नीचे कम कर दो, 220 हैसी रहेगा, तो V naught आप से पूछ रहा है, तो root 2 की multiply हो जाएगी 220 से, root 2 की value कितनी होती है, 1.41, इसकी जब 220 से multiply करेंगा, तो value 310 के आसपास पोच जाएगी, तो यह approximate 310 volt हो जाएगी, तो जो peak voltage होती है, वो 310 volt होती है, अगर आपके हैंना है कि इसका 220 voltage होगा, लेकिन जो peak voltage होगा, वो 310 volt होगा, इस ही गई, तो approximately 310 हो जाएगा, तो मतलब 5 में एक का जो कि 2 हार 17 गंदर question पूछा गया था, इसका C answer हो जाएगा, देखो इस तरह के question खास हैं, आपके board exam के लिए,